क्या मुझे सेकंड पेपर देना चाहिए? तो मेरा पहला ऑप्शन ये होता है बच्चों कि आप सेकंड पेपर दो ही मत, नहीं देना चाहिए सेकंड पेपर। मेन पेपर है Civil Engineering, अगर आप उसमें बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाओगे तो उसमें परफॉर्म करने के बाद आपके पास इतनी ज्यादा अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है जो शायद आप सेकंड पेपर दोगे तो उनमें से किसी से नहीं मिले। कोई ज्यादा एफर्ट नहीं देना या कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं देना। syllabus की बात अगर करें तो syllabus के बेस पे ये पर्टिकुलर ब्रांच बहुत आसान है जी, या ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट से अगर गेट देना है तो आसान है। हेलो डियर स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोगों की प्रिपरेशन बहुत बढ़िया चल रही होगी और बहुत मजा आ रहा होगा आपको प्रिपरेशन करते हुए भी। तो बच्चों बात यह है कि यार कई सारे बच्चे होते हैं जो डाउट पूछते रहते हैं बहुत फ्रिक्वेंट कि सर सेकंड ऑप्शन क्या भरा जाए, या फिर अगर मैं Civil Engineering का गेट का पेपर दे रहा हूं तो उसके अलोंग में मेरे पास कौन सा सेकंड ऑप्शन रखा जाए जिसको मैं exam के तौर पे दे दूं और उससे मुझे बेनिफिट भी मिले, क्योंकि यार बिना बेनिफिट के तो कोई दूसरा पेपर देना वाजिब नहीं होता, राइट। तो आज मैं उसी टॉपिक पे बात करूंगा बच्चों इन शॉर्ट, और आपको पूरा डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा कि हम क्या करें एग्जैक्टली अगर सेकंड पेपर का दिमाग में थॉट आता है तो। तो पहला भाई बात यह है कि गेट ऑफिशियल ने क्या बोल रखा है। गेट ऑफिशियल ने बोल रखा है कि आपका अगर मेन पेपर Civil Engineering है, क्योंकि हम Civil Engineering की बात कर रहे हैं बच्चों यहाँ पे, तो अगर हमारा मेन पेपर Civil Engineering है तो Civil Engineering के अलोंग हम लोग इन पर्टिकुलर पेपर में से कोई एक पेपर को एज अ सेकेंड ऑप्शन दे सकते हैं, राइट। जिसमें आपके पास एई है, एजी है, एआर है, ईएस है, जी है, एनएम है, XE है। तो कई सारे डिफरेंट डिफरेंट, अ, ब्रांचेस के हमारे पास पेपर अवेलेबल हैं बच्चों, जो हम यहाँ पे दे सकते हैं, जिसमें हमारे Civil Engineering के कुछ सब्जेक्ट कॉमन है और किसी में Civil Engineering के सब्जेक्ट है ही नहीं, है ना। ऐसा भी हो सकता है, हमें एडिशनल सब्जेक्ट्स पढ़ना पड़ेंगे। तो बात आती है कि सर क्या मुझे सेकंड पेपर देना चाहिए? तो मेरा पहला ऑप्शन ये होता है बच्चों कि आप सेकंड पेपर दो ही मत, नहीं देना चाहिए सेकंड पेपर। क्यों नहीं देना चाहिए? क्योंकि भाई सिंपल सी बात है, आपका फोकस बिगड़ जाएगा आपके मेन पेपर से, और जब आपके पास टाइम लिमिटेड होगा तो उस लिमिटेशन ऑफ टाइम के अंदर आपको बहुत सारी चीजें करनी होती है। और वो क्या है? वो है आपके पास सबसे पहले क्लास नोट्स आपको पढ़ने हैं, आपको प्रैक्टिस करनी है, आपको डीपीपी लगानी है, राइट, आपको प्रैक्टिस शीट लगानी है, आपको टेस्ट सीरीज लगानी है, उन सबका आउटकम देखना है, आउटकम क्या आया, फिर उसको रेक्टिफाई करना है, फिर अपने आप को इंप्रूव करना है। तो बच्चों, और इस सबके साथ तो आप जानते ही हो कि सारे सब्जेक्ट भी कवर करने होते हैं। तो बच्चों एक बात आप खुद सोचो कि अगर आप कम टाइम लेके जा रहे हो, लाइक एक साल भी ले रहे हो या नौ महीने आठ महीने ले रहे हो, या जैसे कुछ बच्चे तो अभी थोड़े टाइम पहले ही स्टार्ट करे थे, तो बच्चों अगर आप कम टाइम लेके जा रहे हो तो आप कैसे दो पर्टिकुलर पेपर को दे पाओगे, है ना। और एक तो ये पॉइंट हो गया कि आप अपने ऊपर बर्डन बढ़ा दोगे, इसलिए मैं मना कर रहा हूं कि आप मत दो। दूसरा यहां पर मुद्दा यह भी है कि भाई उससे अपॉर्चुनिटी कितनी बड़ी मिलने वाली है, यह भी मेरे लिए मेन मुद्दा है कि अगर अपॉर्चुनिटी नहीं है उस पर्टिकुलर पेपर को देने से तो कोई फायदा नहीं है। ऐसा नहीं कि सब लोग सेकंड पेपर दे रहे हैं तो मैं भी देने चले जाऊं, नहीं, कोई मतलब ही नहीं है बच्चों, क्योंकि मुझे उससे अपॉर्चुनिटी भी देखना पड़ेगी कि अपॉर्चुनिटी क्या अवेलेबल है या नहीं है, या क्या हो सकती है, राइट। समझ में आया? तो ये है बच्चों दो मेन बात जिसके कारण हमें ऑप्शन एक जो हमारा Civil Engineering है उसी को देना चाहिए। एक और पॉइंट बताता हूं यार, जब आप जानते हो बच्चों कि आपका जो मेन पेपर है Civil Engineering, अगर आप उसमें बहुत अच्छा परफॉर्म कर जाओगे तो उसमें परफॉर्म करने के बाद आपके पास इतनी ज्यादा अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है जो शायद आप सेकंड पेपर दोगे तो उनमें से किसी से नहीं मिलेगी, राइट। अगर इनसे कंपेयर कर लिया जाए Civil Engineering को, तो Civil Engineering से जो अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है वो इन सभी ब्रांचेज में से नहीं मिलने वाली, उसी, उसी लेवल की, राइट। तो मैं गिना भी देता हूं। जैसे कि आप जानते हैं बच्चों, जब हम Civil Engineering से गेट देते हैं तो हमारे पास सबसे पहली चीज क्या होती है भाई, पीएसयू की अपॉर्चुनिटी हमारे पास अवेलेबल है। हम डायरेक्टली गेट स्कोर लेंगे और गेट स्कोर के साथ हम लोग रिक्रूट हो सकते हैं किसी पीएसयू में जिसकी वैकेंसी आ रखी हो। दूसरा ऑप्शन यह है कि भाई मान लीजिए अगर उस पीएसयू में आपका सिलेक्शन नहीं होता तो आपने Civil Engineering पढ़ी हुई है, उसी Civil Engineering से आप क्या कर सकते हो बच्चों, पीएसयू अपनी खुद की एक एग्जाम कंडक्ट भी कराता है, गेट के थ्रू जो नहीं ले रहा है वो खुद भी कंडक्ट कराएगा, तो आप उसमें भी एग्जाम देके अपने आप को क्वालिफाई कर सकते हो, राइट। तो बच्चों इसका मतलब है आपकी अपॉर्चुनिटी यहां पे पीएसयू की ज्यादा है। दूसरा पॉइंट, मान लीजिए आपने एमटेक कर लिया और एमटेक के बाद आपकी अपॉर्चुनिटी भी बढ़ जाएगी भाई, है ना। आपके मास्टर्स होने के बाद जॉब लगने के चांसेस और ज्यादा बढ़ जाएंगे, वहां पे कहीं ना कहीं आपको प्लेसमेंट मिल जाएगा इजीली, राइट। अगर ये भी नहीं भरता है मन भाई, तो इसके बाद हमारे पास तीसरा ऑप्शन क्या है, आपने Civil Engineering पढ़ी हुई है, आप स्टेट इंजीनियरिंग एग्जाम दे सकते हो, राइट। आप जानते हो ईएससी भी दे सकते हो क्योंकि आपने Civil Engineering पढ़ी हुई है सारी की सारी। तो बच्चों यहां पर आपके पास अपॉर्चुनिटी की कमी नहीं पड़ने वाली। जब आप गेट अगर सिविल से देते हो और अगर इस पे ही फोकस बहुत ज्यादा करते हो तो आपके पास अपॉर्चुनिटी ज्यादा है, राइट। और यहां पर जब अपॉर्चुनिटी ज्यादा है बच्चों तो आपके सक्सेस होने के चांसेस भी ज्यादा है। अब बात आती है कि सर नहीं नहीं सर मुझे तो सेकंड पेपर देना ही है, मैं तो चाहता हूं सर कि मैं सेकंड पेपर दूं। तो उसके बाद अगर मान लीजिए आपको ऐसा मन कर रहा है स्टिल कि आप सेकंड पेपर दें, तो यहां पर तीन ऐसे सब्जेक्ट या बोल दीजिए तीन ऐसे पेपर हैं जो मैं चूज करूंगा बच्चों एज अ सेकंड ऑप्शन। और वो क्या है, पहला है बच्चों XE, जिसे हम बोलते हैं इंजीनियरिंग साइंस, दूसरा है हमारे पास एनवायरमेंटल साइंस, और तीसरा है हमारे पास बच्चों जियोमैटिक इंजीनियरिंग। अब मैं इन तीनों सब्जेक्ट या इन तीनों पेपर पे दो पॉइंट पे बात करूंगा बच्चों, और वो दो पॉइंट मेजर क्या है, पहला इनका syllabus क्या है और दूसरा इनकी अपॉर्चुनिटी क्या हो सकती है। क्योंकि बिना अपॉर्चुनिटी जाने अगर मैं पेपर दे रहा हूं तो यार सबसे बड़ी गलती, मैंने मेरे से बड़ी गलती कोई दुनिया में नहीं कर रहा है। क्योंकि भाई पेपर दे क्यों रहे हैं, पेपर दे इसलिए रहे हैं ताकि मुझे ये पता लग जाए कि भाई जब मैं इस पेपर को दूंगा और अच्छी रैंक ला के लेके आऊंगा तो अल्टीमेटली मुझे कुछ अपॉर्चुनिटी मिलेगी, मुझे जॉब मिलेगी, राइट। तो बच्चों सबसे पहले बात कर लेते हैं syllabus की। तो मैं syllabus पे जाता हूं सबसे पहले XE के। XE के syllabus की हम बात करते हैं कि XE का syllabus क्या है। तो बच्चों XE के syllabus में और चाहे एनवायरमेंटल साइंस हो, चाहे जियोमेटिक इंजीनियरिंग हो, इन सभी में एक चीज तो कॉमन है बच्चों, that is maths and apti. Common तो है, है ना, इन सभी में मैथ्स एप्टी सभी को मिलने वाला है। बट बात यहां पर यह है कि जब एनवायरमेंटल सॉरी इंजीनियरिंग साइंस की बात करते हैं बच्चों, तो इंजीनियरिंग साइंस के अंदर बेसिकली मैथ्स का वेटेज यहां पर पंद्रह मार्क है और जो एप्टीट्यूड का वेटेज है वो भी पंद्रह मार्क है, राइट। इसके बाद, और ये मैंडेटरी है, मतलब ये कंपलसरी है हमारे पास, जो हमारा मैथ्स है वो पंद्रह मार्क कंपलसरी है और हमारा जो एप्टीट्यूड का पार्ट है वो भी हमारा पंद्रह मार्क है और वो कंपलसरी है। इसके बाद मेरे पास ऑप्शंस आ जाते हैं बच्चों, मल्टीपल हमारे पास सब्जेक्ट्स हैं जो आप चूज कर सकते हो, बट जो बेस्ट सब्जेक्ट हो सकते हैं जो हमारे Civil Engineering से रिलेटेड है, that is basically strength of material and fluid mechanics. और अगर आप इन दोनों को पढ़ लेते हो तो वो दोनों दोनों के दोनों सब्जेक्ट आपको मिलाकर सेवेंटी मार्क्स दे जाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ, पंद्रह मार्क मैथ्स से आ गए, पंद्रह मार्क आपके एप्टीट्यूड से आ गए, थर्टी और seventy marks strength of material और फ्लूइड मैकेनिक्स। तो syllabus की अगर बात करा जाए तो हमें कोई ज्यादा एफर्ट नहीं देना या कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं देना। syllabus की बात अगर करें तो syllabus के बेस पे ये पर्टिकुलर ब्रांच बहुत आसान है जी, या ये पर्टिकुलर सब्जेक्ट से अगर गेट देना है तो आसान है, क्योंकि हमें कोई एक्स्ट्रा बर्डन हमारे ऊपर नहीं बढ़ने वाला। हम, हम जो पढ़ रहे हैं वही उसी के बेसिस पे हम इसमें अप्लाई करने वाले हैं या फिर क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। पहली चीज। दूसरा अगर बात करें बच्चों एनवायरमेंटल साइंस की, तो यार एनवायरमेंटल साइंस, जैसे एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग मैं भी पढ़ाता हूं बच्चों, तो एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग की अगर बात करते हैं तो हम जानते हैं एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग के अंदर आपके पास वाटर, वेस्ट वाटर, आपके पास noise pollution, air pollution, solid waste आता है। बट यहां पर एनवायरमेंट के मतलब से मत समझ लीजिएगा कि सिर्फ इतना ही कंटेंट इसके अंदर है, नहीं जी, इसके अंदर कंटेंट बहुत ज्यादा है, इसका syllabus काफी वास्ट है एज कंपेयर टू दिस। मैं आपको बताता हूं बच्चों, यहां पर अगर मैथ्स की बात करें तो मैथ्स हमारे पास तेरह मार्क का है, आपका जो एप्टीट्यूड का पार्ट है वो पंद्रह मार्क का है। इसके बाद हमारे पास जो टाइटल है या जो सब्जेक्ट्स हैं वो है like environment chemistry, environment microbiology, water resource and environmental hydraulics, water and waste water treatment, air and noise pollution, solid waste management, global issues, environmental management and sustainable development. बच्चों ये सारे मल्टीपल टॉपिक्स आपको पढ़ना पड़ेंगे और इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट का syllabus या इस पर्टिकुलर पेपर का syllabus कंप्लीट करने के लिए आपके पास syllabus बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, और जब syllabus बढ़ जाएगा तो आपके पास बर्डन बढ़ जाएगा, और बर्डन बढ़ेगा तो आपका मेन पेपर इंपैक्ट करेगा जो कि सिविल का है, राइट। तो बच्चों कहीं ना कहीं अगर देखा जाए syllabus के पार्ट में ये काफी ज्यादा बड़ा है एज कंपेयर टू दिस। तो अगर syllabus में प्रेफरेंस दूं तो मैं इसको पहली दूंगा और इसको दूसरी दूंगा। तीसरा अगर हम बात करें बच्चों, क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत हमारा Civil Engineering का पार्ट रिलेटेड भी है, राइट। तीसरा अगर हम बात करें बच्चों geomatic engineering, right. Geomatic engineering के अंदर हमारे पास जो एप्टीट्यूड है वो पंद्रह मार्क, मैथ्स तेरह मार्क। फिर उसके बाद बच्चों हमारे पास पार्ट ए का एक और पार्ट है, इसमें रिमोट सेंसिंग आता है, जीआईएस आता है, जी एन डबल एस आता है। ये हमारा पार्ट ए है जो कि कंपलसरी है। उसके बाद हमारे पास दो ऑप्शन है, एक ऑप्शन है सर्वेइंग एंड मैपिंग, या तो ये दे दीजिए, या फिर इमेज प्रोसेसिंग एंड एनालिसिस, या ये दे दीजिए। तो बच्चों अगर syllabus की बात करें तो इसके अंदर आपको और एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ेगी जो आपके टॉपिक से थोड़ा सा डिस्टेंस, मतलब थोड़ा सा और ज्यादा दूर जा रहा है। सर्वेइंग के अंदर हम पढ़ते तो हैं बहुत सारी चीजें, बट बच्चों यहां पर surveying and mapping and image processing analysis जो थोड़ा डिटेल में चले जाती है, तो बच्चों वहां पे कहीं ना कहीं आपको ज्यादा एफर्ट देना पड़ेगा जीई पेपर के अंदर। तो अगर मैं syllabus के टर्म में बात करूं तो syllabus के टर्म में मेरी पहली प्रेफरेंस क्या है? मेरी मेरी पहली प्रेफरेंस है XE, यानी ये। फिर अगर ईएस की बात करूं तो ईएस सेकंड प्रेफरेंस है, और थर्ड प्रेफरेंस मेरा क्या होगा? जियोमैटिक इंजीनियरिंग होगा on the basis of syllabus. Syllabus के बेसिस पे बात करी जाए। अब दूसरा पॉइंट जो है बच्चों, that is basically opportunity. Sir opportunity क्या है यहां पर? तो अगर अपॉर्चुनिटी की बात करूं बच्चों, तो अगर मैं XE की बात करूं तो कोई भी पीएसयू XE से अगर आपने गेट दिया है और स्कोर कार्ड आया है तो उससे रिक्रूटमेंट नहीं ले रहा है अभी, ना पास में लिया है, ठीक है। तो इसका मतलब है एक पॉसिबिलिटी ये बनती है कि आप XE का पेपर दें और पेपर के बाद आपके पास जो स्कोर कार्ड आएगा, स्कोर कार्ड से आपको डायरेक्ट जॉब मिल जाए, या फिर उस स्कोर कार्ड से आप एमटेक में एडमिशन लेंगे और फिर आपकी जॉब लगे। ये दो चीज बनती है। तो यहां पे पीएसयू का कोई भी कॉल है नहीं बच्चों कि अगर XE से देखा जाए डायरेक्ट पीएसयू में रिक्रूटमेंट होगा तो नहीं हो रहा है भाई। क्या ऑप्शन खुलेगा? दो ऑप्शन यहां पे खुलते हैं। एक तो आप मास्टर्स कर लीजिए, और मास्टर्स कहां से कर लीजिए? आईआईटी से कर लीजिए, आईआईटी से मास्टर्स कर लीजिए, उसके बाद आपके पास एक जॉब अपॉर्चुनिटी है। बट एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो आपके पास हर साल अवेलेबल है और जो फिक्स है। और वो फिक्स क्या है बच्चों? यहां से अगर आपने गेट XE ब्रांच से दिया और आपका स्कोर अच्छा है तो आप निटी मुंबई के अंदर ज्वाइन कर सकते हो बच्चों। उनका जो मैनेजमेंट का एक कोर्स होता है उसको आप ज्वाइन कर सकते हो, और उससे हर साल जो रिक्रूटमेंट जाती है, प्लेसमेंट जाता है, वो बहुत बढ़िया जाता है। 10 से 12 लाख का पैकेज एवरेज कुछ होता है बच्चों, राइट। तो इसका मतलब है अगर मैं XE से पेपर दूंगा तो मेरे लिए एक अपॉर्चुनिटी हमेशा अवेलेबल होगी, that is basically NITIE Mumbai, और कम लोड के साथ अपॉर्चुनिटी हमारे पास अवेलेबल है, राइट। तो एक चीज ये हो गई XE के लिए। दूसरा अगर बात कर लें एनवायरमेंटल साइंस की, तो एनवायरमेंटल साइंस से पीएसयू के रिक्रूटमेंट पास में थे। पहला था डीआरडी का, तो डीआरडीओ का क्या था कि भाई एनवायरमेंटल साइंस से आपके पास डायरेक्टली जो स्कोर कार्ड आया था उससे आप डायरेक्टली रिक्रूटमेंट ले सकते थे। दूसरा आया था बच्चों ओएनजीसी के अंदर, और ओएनजीसी के अंदर एनवायरमेंटल साइंस से रिक्रूटमेंट तो था, बट उनकी कंडीशन ये थी कि आपका बैचलर एनवायरमेंटल साइंस से होना चाहिए या फिर मास्टर्स एनवायरमेंटल साइंस से होना चाहिए। तो अगर बैचलर की बात करें तो बैचलर तो नहीं है बच्चों, क्योंकि हम Civil Engineering के स्टूडेंट हैं। दूसरा अगर मास्टर्स की बात करें तो दो साल पहले एमटेक पढ़िए, उसके बाद आपके पास ये ओपन होगा कि भाई ओएनजीसी अगर रिक्रूटमेंट देगा तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो एनवायरमेंटल साइंस से, अदरवाइज नहीं होगा, राइट। और डीआरडीओ ने भी जो दिया था बच्चों वो एक बार दिया था अभी तक, उसके बाद कोई अपॉर्चुनिटी आई नहीं है। तो ये बात का शॉर्ट ही कोई नहीं दे सकता कि भाई आपके पास पीएसयू जॉब लेके आएगी या नहीं लेके आएगी इस पर्टिकुलर ब्रांच से इन 2025 और 2026, राइट। ये कोई गारंटी नहीं है।
बट हाँ, एक चीज की पॉसिबिलिटी है कि XE से आपके पास क्या निकल के आ जाएगा बच्चों, निटी मुंबई का रास्ता, ठीक है। तीसरा अगर हम बात करें बच्चों जियोमैटिक इंजीनियरिंग की, तो जियोमैटिक इंजीनियरिंग के अंदर आपके पास कोई भी पीएसयू का कॉल नहीं होता, तो आप सिंपली क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली मास्टर्स करिए और मास्टर्स करने के बाद अपना जो भी अपॉर्चुनिटी बनता है कॉलेज आईआईटी के थ्रू, उसके थ्रू आप अपनी प्लेसमेंट ले लीजिए, राइट। तो अगर मुझसे पूछा जाए कि यार सर अपॉर्चुनिटी के बेसिस में आप कैसे रेटिंग करोगे, तो अपॉर्चुनिटी के बेसिस में मैं इसको नंबर वन रेटिंग करूंगा यार, क्योंकि जहां पर कुछ सर्टेनिटी होगी तो मैं उसे प्रेफर ज्यादा करूंगा, क्योंकि जिसके पास सर्टेनिटी है वो मेरे लिए बहुत ज्यादा बेस्ट ऑप्शन होता है। सेकंड प्रेफरेंस में दे दूंगा बच्चों एईएस को और थर्ड प्रेफरेंस दूंगा इसको। तो अगर देखा जाए सबसे बेस्ट ऑप्शन जो हमारे लिए सेकंड ऑप्शन के तौर पे हो सकता है, दैट इज बेसिकली XE। मैं XE को प्रेफर करूंगा बच्चों as compare to other papers, right. तो बच्चों एक चीज ध्यान रखो कि यार मैंने आपको यही चीज बोली है कि आपके पास सबसे पहला ऑप्शन क्या होना चाहिए, सेकंड पेपर नहीं देना है, बिल्कुल नहीं देना है, क्योंकि लोड नहीं बढ़ाना अननेसेसरी का, है ना, जरा से आउटकम के लिए इतना ज्यादा बर्डन बढ़ा देना और अपने मेन पेपर को खत्म कर देना या मेन पेपर की प्रिपरेशन को खत्म कर देना, तो बच्चों वो नुकसान है हमारे लिए बहुत बड़ा, है ना। तो ये बात का ध्यान रखें। पहला ऑप्शन तो ये होना चाहिए कि पेपर टू दो मत, जिसका मन नहीं मान रहा है वो पेपर टू इस कंडीशन पे XE का दे सकता है, राइट। तो उम्मीद करता हूं आपको ये बात समझ में आई होगी बच्चों। Thank you so much, let's meet in the next video.